स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसका ग्रैंड लीग टीम प्रेडिक्शन के बारे में। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आप लोगों को ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने वाला हूँ टोटल 22 प्लेयर्स में से कौन कौन सा ऐसा 11 प्लेयर्स है जो इस मैच में ड्रीम टीम में आ सकता है and best captaincy and vice captaincy का ऑप्शन कौन सा प्लेयर्स हो सकता है इस मैच में आप लोगों के लिए ग्रैंड लीग के लिए, वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। बट अभी देख लो, यशस्वी जायसवाल को बहुत सारे लोग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेकर के चल रहा है, बट क्या ये प्लेयर इस मैच में ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा यूनिक ऑप्शन है कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी का, वो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पिच रिपोर्ट देखेंगे क्योंकि पिच रिपोर्ट के बारे में पता करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पिच के अकॉर्डिंग ही हम लोग बॉलर्स को सिलेक्ट करने वाले हैं। तो दोनों टीमों में जो टोटल 22 प्लेयर्स है, टोटल 22 प्लेयर्स का ही मैं आप लोगों को रिसेंट परफॉर्मेंस दिखाऊंगा, कौन कौन से प्लेयर्स आप लोगों के लिए अच्छा हो सकता है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देख ले तो, तो आप खुद से अपना grand league and small league का टीम क्रिएट कर पाओगे। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना। और हाँ, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को भी लाइक कर देना एंड टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना क्योंकि फाइनल टीम में टेलीग्राम पर ही आप लोगों से शेयर कर दूंगा ग्रैंड लीग का एंड स्मॉल लीग का। तो चलिए आप सबसे पहले पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। सो देखो, ये मैच खेला जाएगा बरसापारा स्टेडियम गुवाहाटी पर। टी ट्वेंटी स्टेट की अगर बात करें तो सिर्फ दो मैच खेला गया, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने वन मैचेस को विन किया एंड चेजिंग करने वाली टीमों ने वन मैचेस को विन किया। फर्स्ट इनिंग्स एवरेज स्कोर 178 का है एंड हाईएस्ट स्कोर 237 का है, लोएस्ट स्कोर 118 का है। दोनों ही इंडिया ने ही किया था, हाईएस्ट स्कोर भी एंड लोएस्ट स्कोर भी। बिलो 150 एक बार स्कोर हुआ है एंड 190 के ऊपर एक बार स्कोर हुआ है। ये नहीं होगा, ये मैंने गलती से लिख दिया है क्योंकि दो ही मैच खेला गया है। सो 190 के ऊपर एक बार स्कोर हुआ है एंड 150 के नीचे एक बार स्कोर हुआ है। बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग वेन्यू है ये, बाउंड्री डायमेंशन भी बहुत ज़्यादा छोटा है एंड ड्यू भी आ सकता है सेकंड इनिंग्स में। तो जो भी टीम पहले बैटिंग करेगा आप मान के चल सकते हो कि बैटिंग फास्ट करती है 170 प्लस रन स्कोर कर सकता है या फिर 180 या फिर 200 प्लस रन भी यहाँ पर हो सकता है। अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग करता है तो डेफिनेटली यहाँ पर हाई स्कोर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एंड बॉलर्स के लिए उतना ज़्यादा हेल्प नहीं है इस पिच पर, कौन सा बॉलर ज़्यादा विकेट ले सकता है अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखो, इस पिच पर जो दो टी ट्वेंटी मैचेस खेला गया उसका रिकॉर्ड मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। पिछले मैच खेला गया था यहाँ पर इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का, ये साउथ अफ्रीका होगा। इंडिया ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए टू थर्टी सेवन रन स्कोर किया था एंड साउथ अफ्रीका भी टू ट्वेंटी वन रन स्कोर कर पाया था थ्री विकेट के नुकसान पर। उसमें पेसर्स को मिला था फोर विकेट, स्पिनर को मिला था वन विकेट। उससे पहले टू थाउजेंड नाइनटीन को खेला गया था इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक और मैच, जिसमें इंडिया ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए सिर्फ वन एटीन रन ही स्कोर कर पाया था एंड ऑस्ट्रेलिया उस टोटल को आसानी से चेस कर लिया था। उसमें पेसर्स को टेन विकेट एंड स्पिनर को सिर्फ टू विकेट मिला था। तो देख लो, लास्ट टू मैच में फोर्टीन विकेट मिला है पेसर्स को एंड स्पिनर को मिला सिर्फ थ्री विकेट। एंड इस मैच में पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट मिलने वाला है। सो हमें ज़्यादा करके पेसर्स के ऊपर फोकस करना होगा। एंड एक ऐसा स्पिनर है जो इस मैच में तीन या फिर चार विकेट ले सकता है। कौन सा ऐसा स्पिनर है वो मैं टीम क्रिएट करते समय आप लोगों को बताने वाला हूँ। एंड आप देख लेते हैं दोनों टीमों का क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकता है। सबसे पहले इंडिया के बारे में ही बात कर लेते हैं। इंडिया के प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें, पिछले मैच में जो प्लेइंग इलेवन था उसी के साथ इंडिया जाने वाला है। श्रेयस अय्यर वापस आ गया है, सो वो भी खेल सकता है। अगर खेलेगा तो तिलक वर्मा के प्लेस पर खेल सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस यहाँ पर होगा। सो ये ही होने वाला है इंडिया का प्लेइंग इलेवन इस मैच का। अब यहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाला है वो देख लेते हैं। सबसे पहले जायसवाल की अगर बात करें, नो डाउट बहुत अच्छा प्लेयर है। पिछले मैच में 53 रन स्कोर किया था, उससे पहले 21 रन स्कोर किया था। तो दोनों ही मैचों में डिसेंट परफॉर्मेंस किया था, खास करके पिछले मैच में बहुत अच्छा इनिंग्स खेला था। एंड इस मैच में मुझे लगता है बैटिंग सेकंड में डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। बैटिंग फर्स्ट में फ्लॉप जा सकता है, बट बैटिंग सेकंड में हंड्रेड परसेंट अच्छा परफॉर्मेंस करेगा यशस्वी जायसवाल। सो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। ऋतुराज गायकवाड़ की अगर बात करें, लेकिन पिछले मैच में फिफ्टी रन स्कोर किया था, थोड़ा सा स्लो खेलता है, मतलब रिस्क कम लेता है, क्योंकि जायसवाल भाई बहुत ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट खेलता है। सो अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो ऋतुराज गायकवाड़ भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा पिक हो सकते हैं। ईशान किशन की अगर बात करें, पिछले मैच में फिफ्टी टू, उससे पहले फिफ्टी, दोनों ही मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। एंड इस मैच में बैटिंग फास्ट में फ्लॉप जाने का चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, सो फ्लॉप भी जा सकता है। एंड सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा हाई होगा, सो ग्रैंड लीग में इसको आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। सूर्य कुमार की अगर बात करें, पिछले मैच में नाइनटीन रन स्कोर किया था एंड उससे पहले मैच में एट्टी रन स्कोर किया था। एंड मुझे लगता है इस मैच में ये आप लोगों के लिए best captaincy and vice captaincy का ऑप्शन हो सकता है। तिलक वर्मा की अगर बात करें, पिछले मैच में सेवन, उससे पहले ट्वेल्व, उतना ज़्यादा बैटिंग का अपॉर्चुनिटी नहीं मिला है। हाँ, लेकिन प्लेयर अच्छा है, कभी भी अच्छा करके जा सकते हैं। रिंकू सिंह की अगर बात करें, फिनिशिंग का वर्क करता है, पिछले मैच में थर्टी वन रन, उससे पहले ट्वेंटी टू रन, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। अगर इंडिया की टीम फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है, रिंकू सिंह आप लोगों के लिए ट्रंप कार्ड हो सकता है। अगर जल्दी विकेट गिर जाता है, जो कि गिरने का प्रोबेबिलिटी है, तो उस केस में रिंकू सिंह आप लोगों के लिए बहुत अच्छा पिक हो सकते हैं। अक्षर पटेल की अगर बात करें, पिछले मैच में एक विकेट लिया था, उससे पहले मैच में भी एक विकेट लिया था। तो परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं रहा है, बट आप लोग रख के चल सकते हो अपनी टीम में। अर्शदीप सिंह पिछले मैच में एक विकेट, उससे पहले जीरो विकेट। रवि बिश्नोई पिछले मैच में थ्री विकेट, उससे पहले वन विकेट। प्रसिद्ध कृष्णा देख लो, ग्रैंड लीग के लिए मैंने आप लोगों को बताया था, बहुत अच्छा ट्रंप पिक हो सकता है आप लोगों के लिए। पिछले मैच में थ्री विकेट लिया था प्रसिद्ध कृष्णा ने। एंड मुकेश कुमार की अगर बात करें, उसका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, सिर्फ पिछले मैच में वन विकेट लिया था, उससे पहले मैच में जीरो विकेट। सो मुकेश कुमार इस मैच में आप लोगों के लिए ट्रंप पिक हो सकता है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। मुकेश कुमार एंड प्रसिद्ध कृष्णा भी, प्रसिद्ध कृष्णा का सिलेक्शन थोड़ा सा ही होगा, बट जीएल में आप लोग पिक कर सकते हो। ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें, पिछले मैच में कुछ चेंजेस हुआ था, स्टीव स्मिथ के साथ मैथ शॉट ने ही ओपनिंग किया था। Number three Josh Inglis, then Marcus Stoinis, Glenn Maxwell, Matthew Wade, Tim David, Sean Abbott, Nathan Ellis, T Sangha and Adam Zampa खेला था। जेसन बेहरेनडॉर्फ पिछले मैच नहीं खेला था, बट मुझे लगता है शॉन एबर्ट के प्लेस पर एडम जैम्पा इस मैच में वापस आ सकता है। अब यहाँ से कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाला है वो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मैं स्टीव स्मिथ की अगर बात करें, देख लो प्लेयर काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी प्लेयर्स है। पिछले मैच में नाइनटीन, उससे पहले फिफ्टी टू रन एंड इस मैच में बैटिंग फर्स्ट में स्टीव स्मिथ आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा पिक होने वाला है। मैथ्यू शॉर्ट की अगर बात करें, उतना ज़्यादा कंसिस्टेंसी के साथ रन स्कोर नहीं करता है, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव रन स्कोर करता है, उसके बीच में ही आउट हो जाता है। तो इसको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, अगर चाहो तो पिक भी करके चल सकते हो। जॉश इंग्लिश का मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था, इसको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन मत बनाना। एंड देखो पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था।
मार्कस स्टोइनिस पिछले मैच में कहा था आप लोगों के लिए मास्ट पिक ऑप्शन है, 45 रन एंड एक विकेट लिया था एंड इस मैच में ही मार्कस स्टोइनिस आप लोगों के लिए बहुत अच्छा पिक होने वाला है। एंड ग्लेन मैक्सवेल की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है ग्लेन मैक्सवेल आप लोगों के लिए बेस्ट सीवीसी का ऑप्शन हो सकता है इस मैच में। मैथ्यू वेड पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, टिम डेविड पिछले मैच में डिसेंट परफॉर्मेंस किया था, थर्टी सेवन रन। शॉन एबॉट पिछले मैच में एक्सपेंसिव हुआ था, कोई भी विकेट नहीं ले पाया था। नेथन एलिस पिछले मैच में थ्री विकेट लिया था, टी संगा पिछले मैच में जीरो विकेट, एडम जाम्पा पिछले मैच में जीरो विकेट। तो यहाँ से कौन कौन सा बॉलर्स आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो मैं टीम क्रिएट करते समय आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए ड्रीम इलेवन के अंदर चलते हैं, वहाँ जाके हम लोग जल्दी से अपना टीम क्रिएट कर लेते हैं। सो विकेट कीपिंग की अगर बात करें देखो आपके पास थ्री ऑप्शन है, Ishan Kishan, Matthew Wade and Josh Inglis. Ishan Kishan India की तरफ से विकेट कीपिंग करने वाला है and Matthew Wade wicket keeping करेगा ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। Josh Inglis as a batsman खेलने वाला है। सो यहाँ से कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाला है देख लो। ईशान किशन पिछले मैच में भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था एंड इस मैच में भी मुझे लगता है Ishan Kishan at least decent run score करके जा सकता है, थर्टी से फोर्टी रन स्कोर कर सकता है इस मैच में। सो ईशान किशन को आप लोग रख के चल सकते हो अपनी टीम में, अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो। अगर आप लोग रिस्क लेना चाहते हो तो ईशान किशन को इस मैच से ड्रॉप भी कर सकते हो, बट अभी के लिए मैं ईशान किशन को अपनी टीम में रखने वाला हूँ। मैथ्यू वेड की अगर बात करें देखो एटीन परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में अच्छा इनिंग्स खेला था क्योंकि जल्दी विकेट गिर गया था ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अगेन ऑस्ट्रेलिया अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है इस मैच में तो मैथ्यू वेड आप लोगों के लिए ट्रंप कार्ड साबित हो सकता है। उस केस में आप लोग मैथ्यू वेड को लेके जा सकते हो, बट अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है, सो इसको मैं अभी पिक नहीं करूंगा। जॉश इंग्लिश की अगर बात करें तो पिछले मैच में फ्लॉप हुआ था एंड सिलेक्शन लो हो गया, सिक्सटी फाइव परसेंट सिलेक्शन पे आ गए। अगर ऑस्ट्रेलिया फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो मैं जॉश इंग्लिश को अगेन बैक करूंगा, इसको मैं अपनी टीम में रखूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा, बट इसको मैं अपनी टीम में एज अ नॉर्मल बैटर्स रखने वाला हूँ। बैट्समैन की अगर बात करें तो ऐसे सूर्य कुमार यादव एट्टी फाइव परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में उतना ज़्यादा बैटिंग का अपॉर्चुनिटी नहीं मिला था, सो बट इस मैच में मुझे लगता है अच्छा खासा ओवर्स बैटिंग कर सकता है सूर्य कुमार यादव। सो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको मैं रखने वाला हूँ अपनी टीम में। स्टीव स्मिथ की अगर बात करें बैटिंग फास्ट में ही मैं स्टीव स्मिथ को अपनी टीम में रखूंगा। सेकेंड इनिंग्स में अगर बैटिंग करता है तो मैं स्टीव स्मिथ को ड्रॉप कर दूंगा क्योंकि उतना ज़्यादा पावर हिटर नहीं है, तो जल्दी रन स्कोर नहीं कर पाएगा। अभी मैं स्टीव स्मिथ को अपनी टीम में रखने वाला हूँ। गायकवाड़ की अगर बात करें एट्टी परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में बहुत स्लो खेला था एंड इस मैच में भी मुझे लगता है स्लो खेल सकता है एंड अच्छा इनिंग्स खेल के जा सकता है। सो ऋतुराज गायकवाड़ को मैं अपनी टीम में बैक करने वाला हूँ। जायसवाल की अगर बात करें देखो इंडिया अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो जायसवाल को मैं हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रखने वाला हूँ and captain and vice captaincy का भी बेस्ट ऑप्शन हो सकता है आप लोगों के लिए यशस्वी जायसवाल। सो जायसवाल को मैं अभी रख के चल रहा हूँ अपनी टीम में। And Tilak Varma, Rinku Singh and Tim David की अगर बात करें तो देखो तिलक वर्मा एंड रिंकू सिंह दोनों में से कोई एक इस मैच में डेफिनेटली अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है। तिलक वर्मा का मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहा है इस मैच में एटलीस्ट थर्टी या फिर फोर्टी रन स्कोर करके जा सकता है तिलक वर्मा अगर खेलता है तो उस केस में मैं तिलक वर्मा को रख के जा सकता हूँ। आप लोगों के लिए ट्रम्प पिक होगा एंड डिफरेंशियल पिक भी होने वाला है। सिर्फ नाइन परसेंट सिलेक्शन है, रिंकू सिंह का फोर्टी नाइन परसेंट सिलेक्शन है, बट मुझे नहीं लगता उतना ज़्यादा हाई स्कोर कर पाएगा, सो ईजिली ड्रॉप कर देना। टिम डेविड को भी मैं अभी ड्रॉप करके ही चलने वाला हूँ, बहुत नीचे बैटिंग करने आएगा।
ऑलराउंडर की अगर बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल पिछले मैच में फ्लॉप गया था, बहुत सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन लेके आया था, बट मैंने जैसा आप लोगों को बताया था अगर फास्ट इनिंग से बैटिंग करते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम तो ही आप लोग ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, वरना इसको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई मत करना। सो अभी मैं ग्लेन मैक्सवेल को अपनी टीम में रखने वाला हूँ। अक्षर पटेल की अगर बात करें थर्टी टू परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में कुछ खास कमाल नहीं कर पाया था एंड इस मैच में भी मैं अभी अक्षर पटेल को ड्रॉप करने वाला हूँ अपने टीम से। उसके प्लेस पर मैं एक और एक्स्ट्रा बॉलर्स को लेने वाला हूँ। मार्कस स्टोनिस को मैं अपनी टीम में डेफिनेटली रखने वाला हूँ। नंबर फोर या फिर नंबर फाइव पे बैटिंग करने आएगा एंड बॉलिंग से भी थ्री या फिर फोर ओवर्स बॉलिंग कर सकता है Marcus Stoinis. At least three over मुझे लगता है बॉलिंग करेगा मार्कस स्टोनिस। सो विकेट भी ले सकता है। सो जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन से भी अच्छा ऑप्शन होगा मार्कस स्टोनिस आप लोगों के लिए। मार्कस स्टोनिस को अभी मैं लेकर के चल रहा हूँ अपनी टीम में। मैट शॉट को मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ क्योंकि टी ट्वेंटी गेम है एंड टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है मैट शॉट, एक दो ओवर बॉलिंग भी कर सकता है। सो मैट शॉट इस मैच में अच्छा इनिंग्स खेल के जा सकता है, इसीलिए मैं मैट शॉट को भी बैक करने वाला हूँ, इसको भी मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। बाकी और ऑलराउंडर पिछले मैच नहीं खेला था, सो इनको मैं अभी पिक नहीं करने वाला हूँ। अभी अगर बॉलिंग की बात करें तो देखो यहाँ से एडम जैम्पा, एडम जैम्पा देख लो पिछले ट्वेंटी फाइव परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में परफॉर्मेंस लो गया था, बट इस मैच में मैं अभी एडम जैम्पा को रखने वाला हूँ अपनी टीम में। आप लोगों के लिए ट्रंप कार्ड हो सकते हैं। अर्शदीप सिंह थर्टी परसेंट सिलेक्शन है, ये भी पिछले मैच में फ्लॉप गया था, सिर्फ एक विकेट लिया था एंड इस मैच में भी अगर आप लोग चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं अर्शदीप सिंह को अपनी टीम में रखने वाला हूँ क्योंकि फास्टर बॉलर्स को इस पिच पर ज़्यादा विकेट मिलता है, तो अर्शदीप सिंह को मैं बैक करने वाला हूँ। बाकी बॉलर्स को अभी मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। अगर आप लोग ऐसे रवि बिश्नोई को लेना चाहते हो, जो कि आप लोगों को लेना चाहिए, उस केस में आप लोग ऑस्ट्रेलिया से एक और ऑलराउंडर को ड्रॉप कर सकते हो या फिर एक और एक्स्ट्रा बैटर्स को ड्रॉप करके आप लोग उसके प्लेस पर रवि बिश्नोई को ट्राई कर सकते हो। एक काम कर लेता हूँ मैं अभी के लिए यहाँ से मैं, मैं अभी के लिए ऐसे मैथ्यू शॉर्ट को ड्रॉप कर रहा हूँ, बाद में मैं इसको ले सकता हूँ, बट अभी के लिए इसको ड्रॉप करके मैं ऐसे रवि बिश्नोई को ट्राई कर रहा हूँ। बाद में अगर चेंजेस करूँगा तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा जो भी मैं चेंजेस करूँगा अपनी टीम में। आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो जायसवाल को सब लोग कैप्टन वाइस कैप्टन लेके चल रहा है, बट जेल में इसको कैप्टन बनाने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि थर्टी फाइव परसेंट कैप्टनसी का सिलेक्शन है। अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर भी जाता है तो भी सिर्फ आपका फोर्टी नाइन रुपीज़ ही वापस आएगा। सो इसको कैप्टन बनाने का कोई मतलब नहीं है। अगर आप लोग जीएल में कुछ अच्छा करना चाहते हो तो देखो इस मैच में आप लोगों के लिए ऋतुराज गायकवाड़ अच्छा कैप्टनसी का ऑप्शन होगा, स्टीव स्मिथ अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होगा and Marcus Stoinis and Glenn Maxwell ये दोनों आप लोगों के लिए अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होने वाला है इस मैच में ग्रैंड लीग के। बट अभी के लिए मैं इस मैच में ऋतुराज गायकवाड़ को वाइस कैप्टन बनाने वाला हूँ एंड कैप्टनसी की अगर बात करें अभी के लिए मैं ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन लेके चलूंगा। अगर ऑस्ट्रेलिया फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो ग्लेन मैक्सवेल ही मेरा कैप्टन रहेगा, वरना मैं इसको चेंज करके जायसवाल या फिर सूर्य कुमार को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकता हूँ। ही मेरा वाइस कैप्टन रहेगा, कैप्टन को मैं चेंजेस कर सकता हूँ, वो मैं पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग चेंजेस करूँगा, पिच का जो बिहेवियर होगा उसके अकॉर्डिंग ही मैं चेंजेस करूँगा। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, यहाँ से मैं जो भी चेंजेस करूँगा एक दो चेंजेस कर सकता हूँ, आप लोगों को दे दूंगा अपडेट। सो अपडेट के लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आगे और भी अच्छे अच्छे प्रोडिक्शन वीडियो आने वाला है।